हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवाना सिंधी, स्वागत है आपका Classic Tadka में। आज हम बनाने वाले हैं fish finger, जो बहुत मज़े की और टेस्टी बनती है और ये सभी को, बड़े और बच्चों सभी को बहुत पसंद आती है। ये restaurant style fish finger है जो आप घर पर भी ट्राई कर सकते हो। अगर आप घर पे एक बार बनाओगे तो आप बार-बार बनाओगे। और सर्दियों में fish खाना बहुत ही अच्छा होता है, तो आप भी बनाइए और मज़े कीजिए। वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। ये मैंने एक किलो fish ली है, जिसको मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है और इसको बिल्कुल कोरा कर लिया है। देखिए इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। आप इस तरह से इसको बिल्कुल ड्राई कर लें। और इस, इस तरीके से मैंने इसको लंबे लंबे शेप में fish को काट लिया है। ये बोनलेस fish है। सबसे पहले हम fish के अंदर एक नींबू का रस डाल देंगे और एक चम्मच विनेगर डाल देंगे। और ये मैंने फूड कलर लिया है, आप चाहो तो डालो वरना इसे स्किप कर दे। ये मैंने एक चम्मच मिक्स हर्ब्स लिए हैं और एक चम्मच में जीरा पाउडर और काली मरी पाउडर दोनों मिक्स लिया है मैंने। स्वाद के मुताबिक हम नमक डालेंगे इसमें। और एक से डेढ़ चम्मच मैंने लाल मिर्च का पाउडर लिया है। मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिए, आप कम और ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद ये जिंजर गार्लिक पाउडर है मेरे पास, वो मैं एक बड़ा चम्मच भर के इसमें डालूंगी। देखिए इस तरीके से। और ये सब मसाले डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथों की मदद से मैं अच्छे से इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि मसाले अच्छे से fish में लग जाए। देखिए इस तरीके से ये अच्छे से मसाले मिक्स हो चुके हैं। अब इसको हम 10 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। ये मैंने 100 से 150 ग्राम कॉर्नफ्लोर लिया है, जिसको मैं पानी डालकर इसका एक पेस्ट बना लूँगी। देखिए इस तरीके से। इसमें आप चाहें तो स्वाद के मुताबिक इसमें नमक ऐड कर सकते हो। ये पेस्ट रेडी हो चुका है। उसके बाद मैंने एक प्लेट में कॉर्नफ्लोर लिया है और एक प्लेट में ब्रेड क्रम लिया है। और जो हमने कॉर्नफ्लोर का बैटर तैयार करके रखा था पानी में, वो भी हमने रेडी रखा है। देखिए इस तरीके से मच्छी के पीस में लूँगी और उस पर सबसे पहले हम इस तरीके से कॉर्नफ्लोर लगा देंगे, इसको अलट पलट करते हुए। और उसके बाद इसमें डीप करेंगे, जो हमने बैटर तैयार करा है उसमें डीप करेंगे। और डीप करने के बाद जो ब्रेड क्रम है उसको, उसके अंदर हम उसको डाल देंगे और ब्रेड क्रम भी अच्छे से हम उसको लगाएंगे अल्टी पल्टी करते हुए। देखिए इस तरीके से हमें fish finger को रेडी करना है एक एक करके। देखिए अब दूसरे हाथ से मैं इस तरह से इसके ऊपर ब्रेड क्रम भी लगा दूंगी। ये fish finger हमारे अच्छे से कोटिंग हो चुके हैं। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। दूसरी साइड पर मैंने इस तरीके से कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है, देखिए, और तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। एक बार फुल फ्लेम पे जब तेल गर्म हो जाए उसके बाद आप गैस को मीडियम स्लो कर दें और एक एक करके fish finger को इस तरह से तेल में डाल दें। जितनी कढ़ाई में जगह हो उसके हिसाब से आप डालें, एक साथ में ना डाल दें।
और मीडियम स्लो पे उसको गोल्डन ब्राउन होने तक उसे फ्राई करें। देखिए ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। दोनों तरफ से अलट पलट करते हुए दो दो तीन तीन मिनट तक जल्दी इसको पका लें। fish finger को फ्राई होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता, ये बहुत ही जल्द पक जाती है दो तीन मिनट में। देखिए ये fish finger हमारी रेडी हो चुकी है। माशाल्लाह कितनी खूबसूरत लग रही है और टेस्ट में भी बहुत मज़े की बनी थी। तो आप भी ज़रूर से इसे ट्राई कीजिएगा। बस इसी की इसी तरीके से आप सभी fish finger को गोल्डन ब्राउन कर लीजिए। और ये हमारी fish finger खाने के लिए गर्मा गर्म रेडी है। तो हम इसे अब प्लेट में निकालते हैं। देखिए सलाद, मायोनीज या टोमेटो केचप, इन सब के साथ आप fish finger के मज़े आप घर बैठे ही ले सकते हो। तो एंजॉय कीजिए और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको ये fish finger की रेसिपी कैसी लगी। और नई नई रेसिपी जानने के लिए मेरी चैनल के साथ बने रहिए। और अभी तक आपने मेरी चैनल Classic Tadka को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि Classic Tadka को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और दुआओं में याद कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।
वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करो ऐसे और bell Notification ऑन करो ऐसे और फिर लाइक करो ऐसे।